नमस्कार and I welcome to all of you in global lookout. दोस्तों रिसेंटली इस तरीके की news आ रही है जिसे देख के आप लोग खुद कहोगे कि UK बहुत ही ज़्यादा एक तरीके से डरा हुआ है india की वजह से। इस तरीके की बातें UK की तरफ से कहा जा रहा है इनडायरेक्टली कि india जो करना चाहता है वो ये कर ही लेगा, वो चीज़ इनएविटेबल है, यानी कि ऐसी चीज़ है जो कि होना लिखा है, उसको बदला नहीं जा सकता। हुआ क्या है कि सबसे पहले तो यहाँ पर एक आर्टिकल है, आप लोग देख लो द गार्जियन का, इसमें लिखा है जो इसकी हेडलाइन है कि inevitable India jewels taken by British empires will be returned says author. तो किस चीज़ की यहाँ पर बात हो रही है, आई होप आप लोग समझ ही गए होंगे। सबसे पहले डेली Telegraph जो न्यूज़पेपर है उसने इस चीज़ को क्लेम किया, उसमें इस तरीके की रिपोर्ट छपी थी कि india आने वाले टाइम में ब्रिटिशर्स, अ, जब india पे रूल करते थे उस टाइम के जो artifacts थे जो ये लोग ले आए थे UK में, उसको दोबारा reclaim करेगा, दोबारा उसको मांगेगा Britain से और इसके लिए पूरा campaign चलाएगा। आप लोगों को पता होगा कि बहुत से इस तरीके के artifacts जो थे वो ब्रिटिशर्स लेके गए थे यहाँ से कॉलोनियल टाइम पे, जिसमें से एक जो सब जानते हैं वो है kohinoor. और kohinoor से ही सिर्फ अकेला नहीं था, इसके अलावा हजारों आप लोग देखोगे ना तो इस टाइम पे इस तरह के artifacts आप लोग को मिल जाएगा british के म्यूजियम में, जैसे कि तीमोर रूबी हो गया, gem encrusted tiger head owned by Tipu Sultan जो था वो था, और फिर उसके बाद टीपू सुल्तान का जो बाकी artifacts थे वो, उसके अलावा अमरावती मार्बल, लॉर्ड हरिहरा का जो मूर्ति था वो यहाँ से लेके गया गया जाया गया था, शाहजहाँ का जो वाइन कप था था वो ब्रिटिशर्स ले गए थे यहाँ से, फिर रंजीत सिंह जी जो थे उनका पूरा थ्रोन, इस तरीके के कई artifacts जो थे वो यहाँ से लेके गए थे ब्रिटिशर्स। और आज भी ये चीज़ आप लोग को british के जो म्यूजियम है अलग-अलग जगह पूरे कंट्री में वहाँ पर रखी मिलेगी। और ये लोग इनके जो बच्चे हैं, जो आज की जनरेशन है, उनको ऐसा बोलती है कि ये सब चीज़ें हमें गिफ्ट्स में मिली थी वहाँ से, जबकि इसकी जो रियलिटी है वो हम सब जानते हैं। ब्रिटिशर्स या फिर ईस्ट इंडिया कंपनी जब थी तो ये जब किसी लोकल रूलर से वॉर करते थे तो इस तरीके के कामों के लिए, इस तरीके की चीज़ों के लिए अलग से एक ये अपने आदमी रखते थे कि इस वॉर के टाइम पे जो भी वहाँ से लूटमार का सामान होगा, जो भी इस तरीके के artifacts होंगे उसको ये लेगा और फिर यहाँ से ये भिजवा देगा Britain में। इस तरीके के काम बहुत ही ज़्यादा किए गए हैं, कभी ट्रीटी के नाम पे कभी किसी नाम पे ये जो चीज़ें हैं यहाँ से चुराई गई हैं और यहाँ से फिर भिजवाई गई हैं Britain में। ये तो चलो एक अलग चीज़ होगी। इसके अलावा भी थोड़ा सा टाइम लेके अगर आप लोग को मैं एक चीज़ बताऊं तो आज के टाइम में भी जो UK की बड़ी-बड़ी सिटीज़ है, बड़े-बड़े जो वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर है, उन सब में ऐसा कहना बिल्कुल ठीक रहेगा कि india का जो पैसा है वही लगा है, तभी जाके UK जो है एज अ नेशन आज के टाइम में जैसा है वैसा खड़ा हुआ है। सब india से जो लूट की है इन लोगों ने उसकी देन है। ऐसा बताया जाता है कि 45 ट्रिलियन की जो टोटल वेल्थ है वो india से लूटी गई थी 1765 से लेके 1938 तक का जो पूरा टाइम था ब्रिटिशर्स द्वारा उसमें।
तो ये तो चीज़ जो है, ये ज़ाहिर सी बात है वापस इंडिया में नहीं लाया जा सकता, लेकिन ये जो artifacts हैं, इसकी बात की जा रही है कि ये इंडिया दोबारा reclaim करेगा। पहले ही british मीडिया जो है वो इस चीज़ को कहने लगी है कि आने वाले टाइम में देखना इंडिया पूरा campaign चलाएगा और इस चीज़ को दोबारा मांगेगा UK से। और यहाँ पर सिर्फ़ इंडिया ही नहीं, बाकी भी कंट्री अगर आप लोग देखोगे तो ग्रीस हो गया, नाइजीरिया हो गया, अफ्रीका की कुछ और कंट्रीज़ हो गई, फिर बाकी जगह से भी ये लोग जो थे इनने काफ़ी ज़्यादा इस तरीके की कल्चरल चीज़ हेरिटेज वाली चीज़ जो है वो यहाँ पर लेके आया है और अपने म्यूजियम में इनको रखा है और इसे ऐसा साइन ऑफ़ इम्पीरियलिज्म ये लोग दिखाते हैं अपने लोगों को। इन कंट्रीज़ से भी लगातार इस चीज़ की जो डिमांड है कि हमारा जो चीज़ आपके पास है वो हमें वापस करिए, वो बनी हुई है। और UK का कहना है कि इन सब कंट्रीज़ को तो हम लोग देख लेंगे, लेकिन इंडिया की तरफ़ से जो प्रेशर आने वाला है आने वाले टाइम में, उसको हैंडल कर पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा। तो इसी सब चीज़ों के बारे में पूरा हम लोग देखेंगे इस वीडियो में, बहुत कुछ आप लोग को जानने को मिलेगा इस वीडियो में, बस आपको एंड तक बने रहना है और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो इंडिया प्लान कर रहा है repatriation of Kohinoor and other artefacts जो इंडिया से लेके जाया गया है UK में, इस तरीके की रिपोर्ट सामने आई है जैसा कि मैंने आपको बताया। और इसके लिए कहा जा रहा है कि इंडिया जो है वो पूरा डिप्लोमेसी का इस्तेमाल करेगा, अपनी उसकी जो डिप्लोमेटिक पावर है उसका पूरा इस्तेमाल करेगा, एक तरीके से पूरा एग्रेसिवली campaign चलाएगा इसके लिए, जिसके बाद मजबूर होकर UK को ये चीज़ करना ही पड़ेगा। और इंडिया का ये जो क्लेम होगा, ये जितने भी artifacts हैं, ये UK के अगेंस्ट में सबसे बड़ा क्लेम होगा, क्योंकि बाकी सब कंट्रीज़ से भी जो UK है वो थोड़े थोड़े चीज़ें लेके गई है, लेकिन इंडिया से जो लेके गई है वो बहुत ही ज़्यादा हाई नंबर पे। इंडिया आप लोग को पता होगा कि UK के लिए एक तरीके से कहा जा सकता है कि वेल्थ का सबसे बड़ा सोर्स था british empire ही। एक्चुअली ऐसा कहना बिल्कुल भी ठीक होगा कि इंडिया के ही दम पे खड़ा था। और इंडिया के अलावा जैसा कि मैंने आप लोग को बताया और कंट्री है, और कंट्रीज़ के बारे में अगर आप लोग देखो तो ग्रीस जो है वो एक मार्बल की बात करती है जिसका नाम रखा गया Elgin Marbles. दरअसल एक एम्बेसडर था UK का, ऑटोमन empire जब इस एरिया में हुआ करता था तब उस एम्बेसडर ने एक मंदिर से ये जो मार्बल है इसको निकाला और इसको फिर लेके चला गया UK में और अपने नाम के ऊपर इसका नाम रख दिया। उसका नाम एल्गिन था, उसी के नाम पे इसका नाम रख दिया गया। इस चीज़ को भी ग्रीस जो है बहुत टाइम से माँगता रहता है britain से कि ये हम लोग से बिलोंग करता है, इसको हम लोग को वापस करो। लेकिन UK की तरफ़ से इस तरीके के स्टेटमेंट आ चुके हैं कि नहीं, ये वापस नहीं किया जाएगा। फिर बैनी का ब्रॉन्ज स्टेच्यू, उसके अलावा साइरस सिलेंडर जो कि एक बहुत ही फेमस artifacts है, ईरान से ये बिलोंग करता था। उस समय ईरान का जो पूरा empire था वो इराक वगैरह एरिया सब कवर करता था। इराक में ये जो ब्रिटिशर्स है उनको ये साइरस सिलेंडर मिला था। इस सिलेंडर को, इस पूरे artifacts को दुनिया का सबसे पहला चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स कहा जाता है। तो इसी से जो इसकी इंपॉर्टेंस है वो आप लोग समझ सकते हो। इसीलिए ये जो चीज़ है ये इसको भी ईरान अक्सर कहता रहता है कि हमको ये वापस करो, लेकिन जैसा कि मैंने आप लोग को बताया Britain इसके लिए तैयार नहीं है। फिर ईस्टर्न आइसलैंड एक है, वहाँ का स्टैच्यू, इथियोपिया हो गया, सूडान हो गया, साउथ अफ्रीका हो गया, इस तरीके के जो बहुत सी कंट्रीज़ है जिस पे ब्रिटिशर्स पहले राज कर चुके हैं या फिर राज नहीं भी किया है अलग तरीके से, उनके जो artifacts है ये बहुत ही ज़्यादा यहाँ से उठा के ये लोग लेके चले गए हैं Britain में, और अब इन सारी कंट्रीज से इस चीज़ के लिए डिमांड आ रही है कि इसको वापस करो। नाउ यहाँ पर क्वेश्चन एक आता है कि अचानक से ये क्या हो गया और अचानक से इस तरीके की बातें कहाँ से आने लगी। बाकी कंट्रीज़ को तो आप लोग छोड़ दो, kohinoor की ये बातें जो है ये अचानक से कहाँ से उठने लगी। बचपन में हम लोग सुनते थे इस तरीके की चीज़ें कि kohinoor जो है वो india से बिलोंग करता है इसलिए india के पास ये होना चाहिए, लेकिन दोबारा ये अचानक से कहाँ से सब कुछ होने लगा। तो देखो हाल में ही कुछ ऐसे डेवलपमेंट्स हुए हैं जिसकी वजह से ये जो पूरा इशू है ये दोबारा राइज होने लगा है। सबसे पहले तो आप लोग को पता होगा कि 2014 में जब से मोदी गवर्नमेंट आई है तो इनका बहुत ही बड़ा फोकस है हमारा जो एंशिएंट कल्चर था, एंशिएंट हेरिटेज था, उसके ऊपर। एंशिएंट हिस्ट्री और कल्चर को बहुत ही ज़्यादा इस गवर्नमेंट द्वारा प्रायोरिटी दिया गया है, बहुत ही ज़्यादा इसके लिए एफर्ट किए जा रहे हैं। इसीलिए इस तरीके के स्टेटमेंट, इस तरीके की चीज़ें india की जो गवर्नमेंट है उसकी तरफ से काफ़ी ज़्यादा आ रही है कि हम लोग जितने भी india से बिलोंग करते हैं आर्टिफैक्ट जो कि किसी किसी वजह से UK ही नहीं बाकी दुनिया भर की जो कंट्रीज़ है वहाँ पर है, इसको वापस लेके आएंगे। अक्टूबर 2022 में मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के जो स्पोक्स पर्सन थे अरिंदम बागची जी, उनने ये कहा था कि हम लोग एफर्ट करेंगे, हर पॉसिबल एफर्ट करेंगे कि ये जो kohinoor है या फिर इस तरीके के बाकी भी artifacts है इनको वापस लाया जाए। ज़्यादातर इस तरीके की बातें क्यों हाल में ही क्वीन एलिजाबेथ जो है उनकी डेथ के बाद शुरू हुई थी कि टाइम आ गया कि ये जो जेवल यानी कि kohinoor जो क्वीन एलिजाबेथ के पास रहता था अब ये india को वापस कर देना चाहिए। और इस चीज़ को जो british के लोग हैं उनने भी नोटिस किया। आज के टाइम में british के जो लोग हैं उनके मन में भी ये जो चीज़ है ये बहुत ही ज़्यादा क्लियर हो चुकी है। अब वो पूरी तरीके से इस चीज़ पे विश्वास नहीं करते कि ये गिफ्ट में मिला था हम लोग को, वो इसके पीछे का जो ब्लड शेड है उसको अच्छे से समझते हैं। हाल ही में हुआ क्या कि एक गुड मॉर्निंग Britain करके एक शो होता है, उसमें दो जर्नलिस्ट जो होती हैं, एक इंडियन ओरिजिन की होती हैं जो कि इस चीज़ को सपोर्ट करती है कि ये जो kohinoor है ये india को वापस कर देना चाहिए उनकी, और एक दूसरी जर्नलिस्ट होती है जो इसके अगेंस्ट में होती है। इन दोनों में बहुत ही ज़्यादा हीटेड डिबेट जो होता है वो हो जाता है, जिसमें जो दूसरी जर्नलिस्ट होती है जो इसके अगेंस्ट में होती है कि india को ये वापस नहीं करना चाहिए, वो उनका आर्गूमेंट होता है कि अगर ऐसा करेंगे हम लोग तो एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्सी हो जाएगी, क्योंकि ये जो सेम kohinoor है ना, देखो आप लोग जानते होंगे कि बीच में पाकिस्तान की तरफ से भी ये न्यूज़ आई थी जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बने थे तो उनने भी ये कहा था कि जो kohinoor है वो पाकिस्तान को लौटाए UK. तो पाकिस्तान हो गया, उसके बाद ईरान हो गया, उसके बाद इवन की तालिबान हो गया, अफगानिस्तान, यानी कि ये सब क्लेम करते हैं kohinoor को। और इसीलिए हम लोग डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि ये जो kohinoor है ये किसका है। इसीलिए इस तरीके की चीज़ें कि ये वापस करने वाली चीज़ें नहीं करनी चाहिए UK की गवर्नमेंट को। इस पे इंडियन ओरिजिन की जो जर्नलिस्ट होती है वो इनको कहती है कि आपको हिस्ट्री पता ही नहीं है, और ये बात सही भी है क्योंकि ये जो आर्गूमेंट है एक लोग खुद ही बताओ, अगर आप लोग अगर कोई चीज़ रिटर्न करनी जाने की बात हो रही है तो किसको रिटर्न किया जाएगा, जहाँ से इसका ओरिजिन है या फिर जहाँ पर ये टाइम टाइम पे उसके बाद में जाता रहा। यानी कि कहने का मतलब है kohinoor की अगर आप लोग हिस्ट्री देखो तो, तो कोलूर माइन गोलकोंडा से ये ओरिजिनेट होता है, यहाँ पर ये निकाला गया था और सबसे पहले ये गया था काकतीय डायनेस्टी के पास। और यहाँ से फिर जो सल्तनत का पीरियड था, यानी कि जब टर्क्स आए थे india में, तो एक सल्तनत से दूसरे सल्तनत तक ये जाता रहा। उस, उसके बाद फिर मुगल्स आए तो मुगल के पास ये गया। फिर उसके बाद ईरानियन नादिर शाह जो था उसने अटैक किया india पे और india से ये लेके चला गया सेंट्रल एशिया में। और फिर उसके बाद फिर अहमद शाह अब्दाली जो कि नादिर शाह के अंडर ही कमांडर हुआ करता था, बाद में इसने अपना दुरानी एम्पायर क्रिएट कर लिया था, उसके पास ये गया। इसके बाद से फिर दुरानी एम्पायर के बाद ये गया सिख एम्पायर में। सिख एम्पायर में महाराजा रंजीत सिंह जो थे उनके पास ये पहुंचा और महाराजा रंजीत सिंह के बाद जो सिखी एम्पायर के महाराजा दिलीप सिंह थे उनके पास ये हुआ करता था। इनसे ब्रिटिशर्स ने जो ये हीरा है ये लिया था और यहाँ से फिर ये गया, यहाँ से फिर ये गया Britain में। और आप लोग को थोड़ा सा इसकी जो कहानी है वो बताऊं तो जब ये दुलीप सिंह से लिया गया था Britain द्वारा तो दुलीप सिंह सिर्फ दस साल के थे। इस दस साल की उम्र में इनकी जो मदर थी इनसे इनको अलग कर दिया गया और इनकी मदर को जेल में डाल दिया गया। काफ़ी ज़्यादा यातनाओं के बाद, काफ़ी ज़्यादा जो टॉर्चर है उसके बाद ये इनसे ये चीज़ साइन करवाया गया कि ये जो हीरा है ये आप हमको दोगे। और उसके बाद फिर ये दस साल के दिलीप सिंह को भेज दिया गया इंग्लैंड में। वहाँ पर फिर इनकी जो आगे की जीवन थी वो इनने पूरा बिताया अपनी माँ से दूर दस साल की उम्र से। और इस तरीके की ब्रूटैलिटी को एक और एक दस साल के और इससे भी कम उम्र के बच्चों को अपनी माँ से दूर कर देना और फिर उनको ऐसे जगह पे भेज देना अपने देश से बहुत ज़्यादा दूर, जहाँ पर उनको कुछ भी पता नहीं है। इसको ये कहते हैं कि ये जो kohinoor है ये हमको गिफ्ट में मिला है, हमने किसी से छीना नहीं। तो खैर ये तो अलग चीज़ हो गई, लेकिन जैसे कि मैंने बताया कि अगर कोई चीज़ वापस करनी है तो वापस उसी कंट्री को होगी कि जहाँ से ये ओरिजिनेट किया है। नहीं तो अगर ये लॉजिक सही है कि ये पाकिस्तान से बिलोंग करता है या फिर अफ़गानिस्तान से बिलोंग करता है या फिर ईरान से बिलोंग करता है, तो इसमें ये भी कहना फिर गलत नहीं होगा कि ये Britain से भी बिलोंग करता है, क्योंकि एक टाइम पे उनके पास था, फिर एक टाइम पे एक टाइम ऐसा आया जब Britain के पास ये हीरा है। इसीलिए ये जो आर्गूमेंट है ये पूरी तरीके से बेसलेस है। india का ये जो kohinoor है ये वापस india को ही मिलना चाहिए। इसके अलावा एक और चीज़ हाल में हुई है, आप लोगों को पता होगा कि लास्ट वीक ही किंग्स चार्ल्स जो थे उनका कोरोनेशन हुआ था। पूरा ट्रेडिशन के साथ उनको जो मुकुट है, उन, उनको जो किंग है वो बनाया गया था UK का। और हर बार जब इस तरीके का कोरोनेशन होता है ना किसी भी किंग का, किसी भी क्वीन का, तो जो क्वीन होती है उनका जो क्राउन होता है उसमें ये kohinoor लगा होता है। यानी कि जो क्वीन होती है वो kohinoor वाला जो क्राउन होता है उसे पहनती है। लेकिन इस बार ये जो कोरोनेशन हुआ था इसमें ये kohinoor नहीं लगा था, बिना kohinoor वाला जो क्राउन है वो पहना गया था जो किंग चार्ल्स की वाइफ है उनके द्वारा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इन दोनों के जो मुकुट है कहीं पर भी kohinoor आप लोगों को नहीं लगा मिलेगा। और ऐसा बताया जा रहा था कि ये चीज़ जो है ये इसलिए किया गया था ताकि इसको लेके जो डिबेट है, kohinoor को लेके जो डिबेट चल रही है कि india को वापस करना चाहिए कि नहीं, और ये चीज़ और भी ज़्यादा ना भड़क जाए।
तो UK भी इस चीज़ को कंसिडर कर रहा है, वो जान रहा है कि इस तरीके की जो बातें ये बढ़ती ही जा रही है, इसीलिए इस तरीके की जो रिपोर्ट्स हैं वो आ रही है कि आने वाले टाइम में हो सकता है इंडिया को ये जो kohinoor है ये सौंपना ही पड़ेगा। इंडिया में कहा यह जा रहा है कि इस तरीके का जो campaign है वो एक तरीके से पर्सनल एम्बिशन है मोदी जी का, यानी कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर खुद चाहते हैं कि जितने भी इंडिया के जो artifacts हैं वो दोबारा इंडिया में आए। इसीलिए इंडिया जो ऑलरेडी इस चीज़ को लेके काम है वो शुरू कर भी चुका है। 2020 में ऑक्सफोर्ड के एक म्यूजियम से इंडिया ने कहा था कि जो भी artifacts आपके पास पड़े हैं इंडिया से बिलोंग करते हैं वो वापस किया जाए। उसके अलावा और पहले भी अगर आप लोग देखो ना तो आज़ादी के बाद से ऐसा बताया जाता है कि ढाई सौ से ज़्यादा 251 टोटल artifacts जो है वो इंडिया में वापस लाए जा चुके हैं और 100 और ऐसे हैं इस टाइम पे जिसके लिए बातें चल रही है यूएसए, uk और बाकी कंट्री की भी जो गवर्नमेंट है जहाँ पर ये पड़े हैं उनसे। और बोला ये जा रहा है कि धीरे धीरे इंडिया क्या करेगा कि पहले जो इजी टारगेट है, जो छोटे छोटे इंस्टीट्यूशन है, छोटे छोटे म्यूजियम है या फिर कोई पर्सनल है, कोई इंडिविजुअल है जिसके पास इस तरीके के artifacts पड़े हैं, उनसे इंडिया रिक्वेस्ट करेगा कि हमें वापस कर दो। और उसके बाद फिर जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन है, बड़े बड़े म्यूजियम्स है, उनको इंडिया टारगेट करेगा और फाइनली फिर जाके जो रॉयल हाउस है UK का और बाकी जगह का उनको टारगेट किया जाएगा। और इंडिया जो कि इस समय आप लोग कह सकते हो कि एक वाकई में बहुत ज़्यादा पावरफुल कंट्रीज़ है, बाकी कंट्रीज़ जो कि UK से डिमांड कर रही है उनसे तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल कंट्रीज़ है, तो उन कंट्रीज़ का प्रेशर जो है वो भले UK झेल ले, लेकिन इंडिया का जो प्रेशर है वो UK नहीं झेल पाएगा, क्योंकि इंडिया ऑलरेडी इकोनॉमी के मामले में इसको पीछे कर चुका है, प्लस स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट कंट्री है, साथ ही साथ बहुत से ज़्यादा इंटरेस्ट जो है britain के वो अलाइन करते हैं इंडिया के साथ, और इंडिया और britain में ऑलरेडी एफटीए को लेके और बाकी चीज़ों को लेके जो टॉक्स है वो चल रही हैं। तो इन सब चीज़ों को ले देखते हुए ये कहा जा रहा है कि इंडिया का जो प्रेशर है वो झेल पाना वाकई में बहुत ज़्यादा कठिन होगा, इसीलिए ये आने वाले टाइम में हो सकता है UK को वापस करना भी पड़े। तो ये है पूरा वीडियो गाइज, आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.